जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो दोस्तों, अभी bpsc के द्वारा कुछ सूचनाएं जारी नहीं की गई है, तो आप लोग अभी पेशेंट बनाए रखिए। क्या हो सकता है आगे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है, इसलिए अपनी तैयारी जो आपकी चल रही है उस तैयारी को बरकरार रखिए और आगे तैयारी करते रहिए, ठीक है। तो हम लोग पीछे के लेक्चर में 1210 तक प्रश्न किए थे, आज के लेक्चर में 1211 प्रश्नों को करेंगे। आप लोग पूरा लेक्चर को देखने का प्रयास कीजिएगा और जितना हो सके शेयर जरूर कर दीजिएगा। ओके, तो देखिए 1211 जो प्रश्न है कि संविधान का 74वां संशोधन किससे रिलेटेड है। तो संविधान का जो 74वां संशोधन है वह नगरीय शासन व्यवस्था से रिलेटेड है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बी हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। ये जितने सारे प्रश्न है एनसीईआरटी या प्लस में एससीईआरटी लेवल के प्रश्न है, तो लेक्चर को जरूर देखिएगा, जितना हो सके शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसके बाद देखिए 1212 प्रश्न को, 1212 प्रश्न है कि बिहार में एक नगर में कि अधिकतम कितने वार्ड हो सकते हैं। तो बिहार के अधिकतम जो नगर वार्ड हो सकते हैं वह हो सकते हैं अधिकतम 75। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न है देखिए 1213 प्रश्न है कि चिपको आंदोलन किससे संबंधित है। चिपको आंदोलन जो है सुंदरलाल बहुगुणा, राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है यह बिल्कुल सही हो रहा है। चिपको आंदोलन किससे रिलेटेड है, तो चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा से रिलेटेड है। अगला प्रश्न देखिए 1214, 1214 प्रश्न है कि नेपाल में सप्तदलीय गठन क्यों किया गया था। नेपाल में सप्तदलीय गठन क्यों किया गया था? तो यहाँ पे बात करें तो लोकतंत्र की स्थापना हेतु नेपाल में सप्तदलीय गठन किया गया था। तो ए विकल्प जो है दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है। कौन सा विकल्प सही हो रहा है? तो ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए 1215, 1215 प्रश्न है कि बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की थी? बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसे, किसने की थी? तो कांशी राम के द्वारा जो है बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किया गया था। विकल्प जो सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। 1216 प्रश्न देखिए, 1216 प्रश्न है कि दल बदल कानून लागू होता है। दल बदल कानून लागू होता है तो किस पर लागू होता है? तो सांसदों और विधायकों पर दल बदल कानून लागू होता है। तो ए विकल्प जो है दोस्तों आप लोग इसे याद करिएगा, सही हो रहा है ए विकल्प। अगला प्रश्न देखिए 1217 प्रश्न है कि झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ था, कब अलग हुआ था झारखंड? तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड जो है बिहार से पृथक हुआ था, अलग हुआ था। तो विकल्प जो यहाँ पे ए हो रहा है ये सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए 1218 प्रश्न है दोस्तों कि इनमें से कौन संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है। संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है तो इकहरी शासन व्यवस्था जो है यह संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है। ओके, तो यहाँ पे विकल्प जो भी है ये बिल्कुल सही हो रहा है। इस समय आप लोग को केवल PRACTICE SET की जरूरत है, जितना हो सके आप लोग PRACTICE SET करिए, उससे आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए 1219 प्रश्न है कि लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या 543 होती है। कितना होती है दोस्तों? तो 543 होती है लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या। अगला प्रश्न देखिए 1220 प्रश्न को। 1220 प्रश्न है कि पूर्व में बांग्लादेश किस नाम से जाना जाता था? पूर्व में बांग्लादेश जो है पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। यहाँ पे जो विकल्प सी हो रहा है दोस्तों ये बिल्कुल सही हो रहा है। 1221 प्रश्न है कि वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना हुई थी। वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना हुई थी, तो विकल्प डी यहाँ पे सही हो रहा है। 1222 प्रश्न देखिए कि इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक जो हो जाएंगे मेगास्थनीज हो जाएंगे। यहाँ पे जो सी विकल्प होगा ये बिल्कुल सही होगा। 1223 प्रश्न देखिए कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक जो देश है वह कौन सा हो जाएगा? तो भारत। अपना देश जो भारत है ये विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश माना जाता है। अगला प्रश्न देखिए 1224 प्रश्न है कि आंग सा सू, आंग सान सू की किस देश की नागरिक है? जो आंग सान सू है एक, ये किस देश की नागरिक है? तो ये म्यांमार देश की जो है नागरिक है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। 1225 प्रश्न देखा जाए, 1225 प्रश्न है कि क्षेत्रवाद की भावना की कुपरिणाम क्या है? क्षेत्रवाद की भावना का कुपरिणाम क्या है? तो इसका जो सबसे जो अलग कुपरिणाम होगा वह अलगाववाद हो जाएगा। यहाँ पे जो डी ऑप्शन होगा ये सही होगा। अगला प्रश्न देखिए 1226 प्रश्न है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। कहाँ पे है दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश में है। 1227 प्रश्न है कि भारत के प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब अपनाई गई थी? भारत के प्रथम राष्ट्रीय जल नीति को कब अपनाया गया था? तो बात करें सितंबर उन्नीस सौ सतासी, सितंबर उन्नीस सौ सतासी में राष्ट्रीय जल नीति को भारत में अपनाया गया था। अगला प्रश्न देखिए 1228 प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक वनावरण वाला देश कौन सा है? वन आवरण वाला देश कौन सा है? सुंदर सा प्रश्न है ये। तो यहाँ पे जो रसिया हो जाएगा, रूस, ये वन आवरण वाला देश माना जाता है, सर्वाधिक यहाँ पे वन पाए जाते हैं। ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ उनतीस प्रश्न अगर देखें तो किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है? किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है, मतलब शून्य होती है? तो जलोढ़ मृदा में ह्यूमस की मात्रा जो होती है नगण्य होती है। ओके, बारह सौ तीस प्रश्न देखिए तो भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो भारत का जो सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक है वह है डिंगबोई। राइट आंसर यहाँ पे जो ए होगा दोस्तों ये बिल्कुल सही होगा। बारह सौ इकतीस प्रश्न देखा जाए तो इनमें से कौन रोपण फसल है? इनमें से कौन रोपण फसल है? तो रबड़ जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे सही होगा ऑप्शन बी, यह जो हो जाएगा रबड़ एक प्रकार का रोपण फसल है, बी विकल्प यहाँ पे सही होगा। बारह सौ बत्तीस प्रश्न देखा जाए तो जीवन रेखा रेल कब चलाई गई थी? जीवन रेखा रेल कब चलाई गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में चलाई गई थी। कब दोस्तों चलाई गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ तैंतीस प्रश्न है कि कांवर झील कहाँ पे स्थित है? कांवर झील कहाँ पे स्थित है? तो कांवर झील जो हो जाएगा दरभंगा में स्थित है, बिहार का एक जिला है दरभंगा, यहाँ पर कांवर झील स्थित है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ चौंतीस प्रश्न है कि किस राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया है? कौन सा राज्य है? तो बात करें यहाँ पे पश्चिम बंगाल जो राज्य है, यहाँ पे सबसे पहले संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव को पारित किया गया था। ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ पैंतीस प्रश्न है कि इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज है? कौन इसमें से अकार्बनिक खनिज है? तो अभ्रक जो हो जाएगा यहाँ पे अकार्बनिक खनिज हो, हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ छत्तीस प्रश्न देखा जाए तो भारत में किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव वन जो है ये पाए जाते हैं? भारत का वह कौन सा राज्य है? तो वह पश्चिम बंगाल राज्य हो जाएगा, जहां पे जो सबसे ज्यादा मैंग्रोव वन जो है मिलते हैं। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ सैंतीस प्रश्न है कि कौन कोयला घटिया किस्म का है? कौन सा कोयला जो है घटिया किस्म का है? तो पीट, पीट जो कोयला कोयला हो जाएगा ये घटिया किस्म का कोयला माना जाता है, तो बी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ अड़तीस प्रश्न देखिए दोस्तों कि भारत में चाय की कृषि कहाँ शुरू हुई थी? भारत में चाय की कृषि कहाँ शुरू हुई थी? तो बात करें असम में चाय की कृषि जो है सबसे ज्यादा शुरू हुआ था, चाय की खेती सबसे ज्यादा जो है असम राज्य में होता है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ उनतालीस प्रश्न देखिए कि पाइराइट किस प्रकार का खनिज है? पाइराइट किस प्रकार का खनिज है? तो अधात्विक खनिज माना जाता है, पाइराइट को जो है अधात्विक खनिज माना जाता है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ चालीस प्रश्न देखिए तो भारत का पहला परमाणु शक्ति संयंत्र कौन सा है? भारत का पहला परमाणु शक्ति संयंत्र तारापुर हो जाएगा, ए विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ इकतालीस प्रश्न है कि कोडरमा का संबंध किस खनिज से है? कोडरमा का संबंध जो है अभ्रक से है, ए विकल्प जो है यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है।
बारह सौ बयालीस प्रश्न देखिए तो किस देश के ओपेक की सदस्यता त्याग दी थी? कौन सा ऐसा देश है जिसने ओपेक OPEC की सदस्य, सदस्यता को त्याग दिया था? तो वह जो देश हो जाएगा कतर हो जाएगा दोस्तों। कौन सा देश हो जाएगा दोस्तों? तो उस देश का नाम हो जाएगा कतर। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ तैंतालीस प्रश्न है कि इनमें कौन जूट अग्रणी उत्पादक राज्य है? जूट अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? तो बांग्लादेश हो जाएगा, सी विकल्प जो होगा यहाँ पे सही होगा। बांग्लादेश जो है यह जूट अग्रणी उत्पादक देश हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ चौवालीस, बारह सौ चौवालीस प्रश्न है कि आसमान बांध किस नदी से संबंधित है? आसमान बांध जो है नील नदी से रिलेटेड है। यहाँ पे जो विकल्प सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। बारह सौ पैंतालीस प्रश्न देखिए कि इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? प्राकृतिक आपदा कौन सा नहीं है? तो यह प्राकृतिक आपदा है, बाढ़ भी हो जाएगा, भूकंप भी हो जाएगा, लेकिन डी ऑप्शन जो है ये प्राकृतिक आपदा नहीं है। ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। बारह सौ छियालीस प्रश्न है कि विनाशकारी भूकंप से बिहार किस वर्ष सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंतीस में सबसे ज्यादा विनाशकारी भूकंप जो है बिहार में आया था, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ सैंतालीस प्रश्न है कि बाढ़ के समस्या कौन स्थान, बाढ़ के जब बाढ़ आता है तो उस समय कौन सा स्थान सुरक्षित होता है? इस प्रश्न में ये बातें कह रहा है। तो जो ऊंचा भूमि होता है ए विकल्प यह सही होता है। ओके, बारह सौ अड़तालीस प्रश्न देखिए तो भूस्खलन से क्या अभिप्राय है? तो भूस्खलन से मलबों का खिसकना, भूस्खलन जब होता है बड़े-बड़े पहाड़ों पर तो वहां पे बहुत ज्यादा मलबे खिसक जाते हैं, चट्टाने गिरने लगते हैं, चट्टानों का खिसकना होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, इनमें से सभी। बारह सौ उनचास प्रश्न है कि आकस्मिक प्रबंध का प्रमुख घटक क्या है? आकस्मिक प्रबंध का प्रमुख घटक स्थानीय प्रशासन, स्वयं सेवी संगठन, स्थानीय लोग। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ पचास प्रश्न है कि भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवन की आकृति कैसी होनी चाहिए? तो त्रिभुजाकार होना चाहिए। यहाँ पे जो दोस्तों बी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। बारह सौ इक्यावन प्रश्न है कि रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसके द्वारा किया गया था? तो बिस्मार्क के द्वारा किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ बावन प्रश्न है कि यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है, तो उस देश का नाम है यूनान। ठीक है, तो बी ऑप्शन आप लोग सही याद करिएगा। बारह सौ तिरपन प्रश्न है कि वार एंड पीस किसकी रचना है? तो वार एंड पीस टॉलस्टॉय की रचना है। यहाँ पे जो बी विकल्प हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। बारह सौ चौवन प्रश्न देखिए तो बारह सौ चौवन प्रश्न है दोस्तों कि मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो हनोई समझौता जाना जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ पचपन प्रश्न है कि लखनऊ समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है।
बारह सौ छप्पन प्रश्न है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? तो दिसंबर 1920 नागपुर अधिवेशन में जो है असहयोग, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव हुआ था कांग्रेस के द्वारा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ सैंतालीस संतावन प्रश्न है कि जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना कब किए थे? तो 1907 ईस्वी में किए थे। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ अंठावन प्रश्न है कि जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ पे होता है? तो महानगर में जो है जनसंख्या का घनत्व जो है सबसे ज्यादा होता है, वहां पे जनसंख्या सबसे ज्यादा होती है। बारह सौ उनसठ प्रश्न है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र में पाए जाते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। बारह सौ साठ प्रश्न देखिए तो गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था? गुटेनबर्ग का जन्म जो है जर्मनी में हुआ था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ इकसठ प्रश्न है कि भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ पे अवस्थित है? तो बरौनी हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह, बारह सौ बासठ प्रश्न है कि भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा नंगल जो परियोजना है ये कहाँ पे है? तो सतलज नदी पे स्थित है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा दोस्तों ये बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ तिरसठ प्रश्न है कि ताप विद्युत केंद्र का एक उदाहरण बताइए। तो ताप विद्युत केंद्र का एक उदाहरण हो जाएगा यहाँ पे बरौनी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए बारह सौ चौसठ प्रश्न है कि मैंग्रोव का सबसे अधिक विस्तार कहाँ पे है? तो सुंदरबन में हो जाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ पैंसठ प्रश्न है दोस्तों कि भारत में लगभग कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? तो भारत में लगभग जो है एक सौ पचास प्रतिशत खनिज पाए जाते हैं। यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है यह सही हो रहा है। बारह सौ छाछठ प्रश्न है कि भारत की कितनी जनसंख्या कृषि कार्यों से संलग्न है? तो बात करें तो यहाँ पे जो दो तिहाई होगा ये बिल्कुल सही होगा। दो तिहाई जो है कृषि कार्यों पर आधारित है, संलग्न है। यहाँ पे एक चौथाई होना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए बारह सौ सड़सठ प्रश्न है कि भारत में किस किस्म की कॉफी उगाई जाती है? तो भारत में जो है किस किस्म की कॉफी उगाई जाती है? अरबिकिया, अरबिका किस्म की कॉफी को उगाया जाता है। बारह सौ अड़सठ प्रश्न है कि स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित नगर कौन सा है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज से महानगर से संबंधित चेन्नई हो जाएगा। यहाँ पे जो डी ऑप्शन होगा दोस्तों ये बिल्कुल सही होगा। बारह सौ उनहत्तर प्रश्न देखिए तो चूना पत्थर के उपयोग मुख्य रूप से किस उद्योग में होता है? तो चूना पत्थर का उपयोग सबसे ज्यादा सीमेंट उद्योग में होता है। ए ऑप्शन सही हो रहा है। और बारह सौ सत्तर प्रश्न है कि बिहार में ग्रांड ट्रैक रोड का राष्ट्रीय मार्ग की संख्या कितना हो जाएगा? तो दो हो जाएगा। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है। तो आज की क्लास में हम लोग बारह सौ सत्तर तक प्रश्न किए। कैसा लगा आप लोग को क्लास जरूर कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए आप लोग को जय हिंद, जय भारत।